योग इक जोगिंग ठीक है अब आपको मिनिमम एक्सिसाइज जो सब कर सकते हैं सीधे सीधे करो सीधे सीधे अभी तो स्टार्ट अप हो रहा है अभी तो सुरू आते है सरफरोसी की तमना अब हमारे दिल में है देखना है जो और कितना बाजवे का दिल में है सरफरोसी की तमना अब हमारे दिल में है पैर विलाओ वाक्त आने पर बता देंगे तुझे ओ आसमा हम अभी से क्या बताएं क्या हमारे दिल में है अब हमारे दिल में है तो रिलाक्स एक दो मिनट ऐसे करना थेर पचास ओ बार ऐसे करना तरो श्टाट दो तीन चार पाच छे साथ हाट नो दस ऐसे पूरा हाथ है से देगा से यह मस्ती से ऐसे यह बच ज्यादा मत करना इने तो कर दूखेगा बोड़ी की सेप अच्छी होने ची जंगाएं भुजाएं पुरा श्रीर मजबूत कितनी बार करना च्वेंटिफाइं फिफ्ट्य और हंड़ टाइम्स करना ठीक है किसी को और ज्याद अच्छे कर चिए तो पचास सो बार ऐसे करूं तो नीचे नीचे दो तीन ऐसे ऐसे ऐ सो एक मिनट में सोबार हो जाता है पास्ट रिलाक्स चलो यह तो मिनिममम एक्सेसाइज बता रहें अभी मैक्जिममम भी बताएंगे अभी तो स्टार्ट किया है ना चलो गठो अभी एक्सेसाइज चल रही है पैरू की चल रही थे ना अभी हाथों की मिनमम पैकेज बता रहे हैं ना तो मिनमम पैकेज में चलो आपको 25-25 बार कराएंगे 10-25 मैं 100 टाइम्स करता हूं ठीक है वान मिनिट में 100 टाइम्स कैसे देखो ऐसे यह मैं तो अपना 100 टाइम्स करके आयों करो आपके साथ करूंगा एक्ष्ट्रा चलो स्राट हन् टू लंबेश्वास पूरा नीजिए यह बनीवात यास एक घुटने मतिकाओ कुसे ने देखो कुसे ने घुटने टिका रहे हैं ऐसे कर रहे हैं यह कुण साप हो जब यह नहीं घुटने सीधे ऐसे यह डिलाक्स एक्सराइज सिखा रहा हूं एक्सराइज की ट्रैने वान मिनट हैंडर टाइम्स आपको कितना समय लगेगा एक मंथ लगेगा वन मंथ लग जाएगा सेकेंड अंगली आंग उठे अंदर कर लो आप शरीर को पूरा सीधा करके आगे पिछी पूरा सीधा नीचे उपर चलो गुटने सीधे कमर सीधी गर्दन सीधी नीचे उपर पूरा ऐसे बनी बहुत यह बले बावाजी दस बार से ज्याज़ा नहीं होता अंडर टाइम्स कितने देर करना है तभी तो मजबूत आएगी थिर जिम जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी दो तो हो गया यह दो तीसरा देखो वह इजी बता रहूं जी वाला मीनिमम देखो यह करो ना ऐसे ऐसे पीशे गए हैसे एक दो तीस इतो भूती जी है सत्तर के हो गए तो सत्रा साल जैसे एनर्जी ले सकते हो ऐसे है जवान बच्चों का ऐसे करना चाहिए नीचे पूरा ओपर भी पूरा हाँ चलो लोग जिम में जाते हैं शरीर में जंग लगा हुआ ये ऐसे कितनी बार करना सो बार ज़्यादा हो गया चलो 10 to 20 25 देखो पहने तो धीरे बता रहा हूँ तेजी से तो ऐसे हो जाता है बात में तो पता है नहीं लगता कैसे हो रहा है परफेक्शन के बाद प्रैक्टिस बहुत इजी हो जाएगी बोलते हैं न वक्त कम है हमें एक भज़न भी सुनाते हैं वक्त है कम लंबी मन्जिल तुम्हें तेज कदम चलना होगा ए परमत पस्या के पथी को तुम्हें नो तन पथी घड़ना होगा वक्त है कम लंबी मन्जिल तुम्हें तेज कदम चलना होगा तो सुनो आपको अभी मिनमम पैकेज बता रहे थी एक्सेसाइज को इतना तो कर लोगे न ठीक है अब कम्प्लीट पैकेज में बता अभी मेल बर्ण में तो मुझे आते रहना है अभी कोई अंतिम यात्रा धोड़ी है अंतिम यात्रा का तो मत्रवी औरी कुछ होता है तो आपकी यात्रा भी जारी रहेगी योग यात्रा के साथ इसे जीवन यात्रा को आगे बढ़ाएंगे इस बार तो आरे समाज की लगबग भी सेकर भूमी पर आरे समाज का भवे भवन बनाने के लिए उसका फाउंडेशन स्टोन रखने के लिए और भवन निर्मान के साथ आपका जीवन निर्मान करने के लिए आया हूँ, बहुत जल्दी ही पतंजरी योग पीठ भी आपके आश्टेडिया में बनाएंगे। बहुत कुछ करना हैं, तो आप लोग क्या करो बैठे बैठे, आप लोग बटरफलाई करो, आप लोग ये करो, ऐसे ऐसे, ये तो आपके लिए हैं, और ये आपके लिए मैंने बताया, जो कठीन एक्सेसाइज ने कर पाते हैं, वो ये करो, कपाल भाती करो, ज्यादा वक्त है तो ये किया करो कबाल भाती कुछ लोग कहते हैं जब खाली होते हैं तब क्या करें जब खाली होते हैं तब योग करो स्वाध्याय करो यज्य करो हवन करो हवन करने से सारे देवी देवता एक साथ प्रसन्न हो जाते हैं हवन में अगनिर्वई देवा नाम अगनी सारे देवी देवताओं का सारी देवी शक्तियों का मुख है अगनी में जो हवे डालते हैं जो द्रवे डालते हैं वो सारे ब्रमान तक पहुंच जाता है तो जब वक्त हो तब योग के साथ यज्य करो आज मैंने बोला अच्छे अच्छे पुस्तके लेकी जाना स्वाध्याय करो फिर क्या करो मेडिटेशन करो जादा योगा भ्यास अलग अलग पूरा भी बता रहा हूँ ऐसे हैं फिर सेवा करो अपने समय का पूरा सदूपयोग करो ऐसे तो आपको अभी कपालभाती करना सब कपालभाती करना अनुलोम मिलोम कपालभाती अनुलोम मिलोम ये दो most important breathing मैं कर रहा था जो जवान बेटे बेटी आए न उनके लिए complete traditional yogic exercises का package this is for youngsters पहले को बोलते हैं दंड़ उसके बाद में लगाएंगे बैठक तो twelve दंड़ eight बैठक twenty हो जाएंगे देखो ये पहला ऐसे हैं इसको ऐसे हैं एक स्वास में एक अभ्यास होता है ये पहला फिर ये दूसरा एक स्वास में एक अभ्यास यह दो फिर यह तीसरा फिर यह चोथा इनके नाम भी साधानन दंड राम मोर्ति दंड वक्षिवी कासा दंड यह चड़ रहा हुनमान दंड बुला बजरंग बनी की तो बजरंग बनी की तरह खुद बनो अनमान जी की तरह है वरकी धानन अनते हैं चित्र नहीं चुरत्य की उपास ना करो व्यक्ति नहीं व्यक्तित्र की उपास ना करो आपने भी किया पहले तो दीरे किया मैंने बाद में थोड़ा तेजी से कर दिया था धीरे करने पर ऐसी पएर आ गया एक दो … T nessa moment तो यह हो गया हनुवान दंड क्या है बोलो फिर अगला है बृट शीक दंड करते रो बाकि आपको काम दे रखा मैंने युदू कापाल भात या ना अनुरूम ब्रीधिंग इस यह व्रिशिक दंड ऐसे, पैर भी से उठा ऐसे रागे जुका है, बोडी का बैलेंस होता है, पूरा है, फिर इसमें पैरी उठा, आप उजिट साइड में गया, व्रिशिक दंड का दूसरा भ्यास हुआ है ऐसे, एक शास, एक भ्यास, ऐसे ही है, फाइव मिनट्स में दिरे कर रहा हूँ, फिर, पार सोदंड, एक पैरे से गया, ऐसे जुक गए, दो, तिर, वन, चू, फिर, यह ट्रादिशनल, कम्प्लीट, फिजिकल फिटनेस एक्सराइज, यह धीरे किया, तेजी से करते हैं तो ऐसे, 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 ताब, इसके लिए, प्रैक्टिस करने पड़ती है, अपने आपको साथ हो, साथ हो, फिर, यह होगा आप चक्रदंड, पार्शोदंड था भी, अब नाम क्या बोलो, अरे नाम तो बोल तो करना तो मुझे यह है, बोलो, चक्रदंड, ऐसे, यह पैर आएगा सामने से, यहाँ थूट देएंगे, ऐसे, तो को स्रोव मुमेंट में, यहाँ उतितना तो करना पाँ, अब आ हो, यहाँआ ंने वाहाँ प्लो, यह है यहाँ नाम तो कना पाँ करना थे तो शारो, यहाँ बोलो,com, यह चक्रदंड है और अब पलटदंड क्या है नाम बोलो हेंक तो तीम चार पाच छे साथ हैसी यह हो गई पलटदंड जवानों के लिए अपने जवान बेटा बेटी उसलिए तो मेरे बोला था बच्चों को लेके आना अगला भ्यास इसका नाम है सेर दंड क्या है वरो शेर दंड कैसे हाथों को ऐसे रखते हैं फिर पैरों को उछालते हैं सिर को आगे से निकालते हैं रहसे आप कि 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 समझ में तो आगे है ना कि सेर दंड फिर है सर्पदंड अभी तो टैन हुए है एलेवन्त वन टू थ्री पस इतना ही बहुत है कहले तीन तीन बार कर भात है है फिर कि एक साथ इसे जंगवाए स्पाइन कोड मजबूत हो जाती है अब बार वाँ लाश्ट यह सर्पदंड और यह मिश्रदंड तो पहले भी बता चुको चलो खुड़े हो जाओ साब करो यह अब बारा दंड के बाद आप बैठक है पुरा शरीर मजबूत बनना चाहिए मजबूर बनके ने जीना क्या बनके जीना मजबूत यह एक हुआ आधा आधी बैठक अब पूरी बैठक के लिए दोना साइड में एक आओ नीचे दो एक दो ऐसे सास बरके रिलाक्स अभी बहुत करा ना तीसरा साधान धंड के बाद साधान बैठक के बाद रामूर्ती बैठक नीचे एक श्रास में एक अभ्यास है उपर श्रास बरके समझ में आया है कि फाई ट्राइं टान्स कर सकते हैं ये फ्र पहल वारी बैठके दो अभ्यास हैं एक तो चलो वान चलांग लगाओ फिर पिछाओ फिर आगे जाओ फिर पिछाओ सीधी सीधे ऐसे हाँ कुछ हमारी बेहन बेटिया अच्छा कर रहें भाई भी अच्छा कर रहें पांच वाँ वान तो ठी तीन बार करों फिर पांच बार दस बार बीज पंचीज बार कर सकते हैं बड़ी बात इसे मजबूद हो जाएंगे सब पूरी लैक्स का स्ट्रेक्चर अच्छा हो जाएगा योग जे हमारा स्ट्रेक्चर और करेक्टर दोनों करेक्टर हो जाते हार्डवियर सोफ्ट्वियर दोनों अच्छ हो जाते हैं चलो पैरों में फात्रा दोनों सामने ये ऐसे ऐसे हाथा ये है हनुमान बैठ हक अब लोग हनुमान चाली सातों पढ़ते हैं जय हनुमान ज्ञान भुन सागर जय कपीष्टि हूँ लोक उजागर राम दोत अतुलित भल धाम अंजनी पुत्र पवन सुतनाना अब अतुलित भल धाम है हनुमान और तुम आधा भी नहीं जुका जा रहा है सही सही जुको पूरा जुकने में तो पूरे बैठो पूरे उठाश अब इसमें क्या कर रहें एक्टिंग कर रहें ऐसे ऐसे नहीं चलो नक्स हाथ ऐसे करो जवान ओ नहीं पर बैठो राक फेट पूरा सीधा यह बल्वान बनो वेद किया गया वेद हमारा धर्मा ध्यात्म संस्कृति का अधार है वेदो अखिनो धर्म मूलम वेद संपोर्ण धर्म का मूल है वेद कहता है अस्मा भावतो नस्तर हो हमारे शरी वजर की भाती होने चाहिए पूरी स्ट्रेशिंग हो रही है पूरा जंग लगे पड़े शरीरों में ऐसे वहना चाहिए नेक्स और लास्ट दुरा दूपार ऐसे ऐसे चुको बैलेंस ऐसे सामने की और से यह हाफ हुआ और यह हो गया पूरा जिसमें जितना दम हो उत्रा कर लेना आधा करो पूरा करो ऐसे यह बनीमात चलो वापस कर लो यह तो कर लेते हैं न पसीना आया यहां तो आगया भाई पसीना टफक ना चीए जो सुबह उठकर के एक करो सबसे उठके पसेने से नहाया करो योगिक जोगे हाई यह सब को करवा देते हैं योगिक जोगे यह मीनिमम एक्सरसाइज का हमने एक पूरा पैकेज बना रखा करो सीधे सीधे एरे नीचे जुकना है सीधे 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 ऐसे कुछ क्या कर रहे है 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 इतना इतना तो करो थोड़ा थोड़ा पूरी स्ट्रेचे पूरी एक्सरसाइज लंबे लंबे श्वास डी ब्री दिंक के साथ है कितना इजी है ना नेक्स दो नहां सामने से यह भी कर पूँचे जे बार अभ्यास है योगिक जोगिंग योगिक एक्सरसाइज पूरी हो जाती है कि जो बार सबना कर सेके हो इतना तो करना यह लंबंहे श्वास अइसे बूरे साइट में भी पूरे जाए एक्सर पूरे पीसे जुख जाया से यह थे ऐसे फिर साथ के बाद यह अठ्वा इसे अराम अरम से लंबे-लंबे श्वास जिसी जितने बन पाएं करना अप खुझे अधे दस बीजमार कर लेना रिक्रोस कर के कर लो चलो लमे लमें शास लो लमे चोड़ो पुरे कागरता तर्मायता के साथ करो कि ऐसे दस्वीस वार ऐसे कर लिया फिर यह आगे पीछे बाद हस्तास है दस्वीस वार पहले बताए आपको यह हमने योगिक जोगिंग के बारा पुछेज में एक पुरा पैकेज बना रखा है यह करना करेकेज़ करें लिक दिन वार भगीस वार मत जाता है करिंग करेदए भगानी하게 कर दो आजरोग कर दो कि करेंदे पर नांए क कर दो भूल झाले बार पैसे जादे कि आफ ब्यूंस को अधने जाए योगिक दैंसे लागीज सामने आ और कैसे? ऐसे, ऐसे याज से तरफ से, चला हाथ सी भी है? ऐसे हाथ भी है? ऐसे, यह है खुश्च बनी बात अरे उपर से नीचे तक पुरी शरी को भी लो ना यी तो है, जैसे दही भी भी लो, तेर बखान निकल जाता है तो तुम्हारा मखखन नीकालना है ना बनी बात तरे एक बार हास्यासन करो फिर से आनंद से ऐसे हास्या करो चलो एक बार ताली बजा रहा बैठो अभी पूरा नहीं हुआ है बैठो बैठो अभी तो यह एक आगी एक्सेस कर रही थी now we are doing light exercises चलो अंगली अंगुठो कागे पिछे दबाओ light exercise ले में ले में शआशे लो ऐसे अंगली यूं को अंगुठो कागे पिछे दबाना फिर पोरे पंजे को आगे पिछे दबाना दबाओ ना गुटने सी दे आगे पीछे दबाओ कितना एजी है ना लंबे लंबे स्वास बरो ना गोल गुमाओ ये लाइट एक्सेसाइज है ये तो सब कर सकते हैं वहाँ एजी है एजी योग योग फर आल फ्री फर आल योग फर ओल प्रॉब्लम्स योग इस वन शोलिशन ओफ आल प्रॉब्लम्स ओल चैलेंजेस ओल डिजीस कितनी समस्याई है दुनिया में हे मेरे भगवान वाइलेंस वार करेप्शन करेप्ट करेक्टर जूट लाए क्या क्या है असंतोष, असवचिता, अपवित्रता इंप्योरीटी इन अव्रिवेर और योग क्या है अहिंसा सत्या से ब्रमचरिया परिक्रा लूट मार ये नहीं चलेगा ये है योग शोच असंतोष अतपस्वत्य इश्वप्रिदान गोल गोल गुमाव ये योग से पूरे वल्ड की बड़ी समस्या है क्या है वालेस, वार, अनिम्प्लाइमेंट डिस्ट्रेक्टिव सोच, डिस्ट्रेक्टिव थॉर्स और इन एक्षन, रोंग एक्षन, रियक्षन, ड्रुग अडिक्षन ये दुनिया की समस्या है योग समाधान है, योग से सारे समाधान होंगे इसलिए योग का पत, ये वेद का पत है आगे पीछे ये रिश्यों का पत है ये देवत्व रिशित्व का पत है यही आरे समाज है आरे समाज का मत्रब कोई कोई मत्पन संपरदाय नहीं जो अच्छी चीज़े है आरे मने स्रेष्ट जो स्रेष्ट तत्व हैं जीवन के उसको जीना ऐसे तत्वों को जीवन में समाहित करने के लिए आरे समाच विक्टोरिया ने गोल गोल गुमाओ आगे पीछे जाओ सुक्षम्याय मोराय तो इतना तो कर लो कुछ तो वाँ अबाजी धाग गए इतने मात्था को ऐसे ऐसे करो प्रभो आशी शेदो हमको तुम्हारे यंत्र बन जाए बने राही परमपत के तुम्हारे अंश बन जाए नहोवे हम कभी विचलित सदा प्रेरित तुम्ही से हो सदा प्रेरित तुम्ही से हो सदा सदभाव संवाक रिशी के वंश बन जाए नहारे हम परिस्थिती से बदल दे प्रेम से दुनिया बदल दे प्रेम से दुनिया समझ कर प्रेम परिभासा तुम्हारे संत बन जाए ये सूक्ष में हम चल रहा है ये दिरूट कर लिया को हर समय भगवान के अंग संग जीना गुरु तत्व को रिशी तत्व को वेद तत्व को भ्रह्म तत्व को सत्य तत्व को अपने संमुख रखना हमेशा तुम्हे अनुभाव करे प्रतिपल ना एक पल दूर तुम से हो गाये तुम्हें अनुभव करे प्रतिपल ना एक पल दूर तुम से हो कुछ करें सुमजी आज तो आज तो आज चले जाओगे मैं नहीं जाओंगा मैं तुम्हारे साथ ही रहूंगा योग के रूप में सद विचारों के रूप में सद ज्यान के रूप में सद संग के रूप में सद भाओं के रूप में सद प्रेणाओं के रूप में सत्यादर्शों के रूप में तो क्या है प्रार्थना तुम्हें अनुभव करें प्रतिपल ना एक पल दूर तुम से हो तुम्हें अनुभव करें प्रतिपल, ना एक पल दूर तुमसे हो, ना एक पल दूर तुमसे हो बहारों की तरह हम भी खुशी के मंत्र बन जाएं प्रभो आशी इश्दो हमको तुम्हारे यंत्र बन जाएं करो, लमी लमी स्वास वरो, हमें भगवान का यंत्र बन के सारे शड़ी यंत्र दूर करने, बहात खड़ी यंत्र चल रहे हैं, चारो आएं दुन हाथ उपरढ़ाओ, प्रभो आशी इश्दो हमको तुम्हारे यंत्र बन जाएं राही परमपत के तुम्हारे अंश बन जाएं रिशी के वंश बन जाएं रिशी के वंश बन जाएं तुम्हारे संत बन जाएं खुशी के मंत्र बन जाएं तुम्हारे अंश बन जाएं रिशी के वंश बन जाएं लमे लमे श्वास बर कें ने देखो, कितना असान है ना हाथों से सिर्क और सिर्ज हाथों कि और एक दूसरे के अंटिप्रशर देना, ऐसे रिलाक्स हो जाना, कितना अच्छा है न, ऐसे सुक्षम यायम, जो थोड़ी स्ट्रोंग एक्सेसाइज थी, हैवी एक्सेसाइज थी, वो तो थोड़ा दिक्कत वाली थी, यह तो दिक्कत न इसी को कर लो, आगे पिछे, पूरा प्रेशर देना ऐसे, दोना हाथ गुतन पर और ऐसे ऐसे, परे सरीर को रिलाक्स कर दिया, इतना तो कर सकते हो न, तो वाट इस्टे मिनम योग पकेस, यह तो देली, अलली लाइक्सराइज, यह थी, यह थी, यह थी, यह थी, यह थी, ढूलो ठीक है की नहीं, तो यह थी, लोग गे न, लाइक्सराइज, और है पोज दूली यह थी, इजी थी थे, उतना कर लेना, और ब्रीधिंग, भस तरी का, कपाल बाती, अनुलोम मिलोम, भ्रामरी, ओम सब बलो, इसमें तो कोई दिकत नहीं है चलो अपने लिए ताली में आप अच्छे हो आप अच्छे हो और रोज कर